लक्ष भीत शिविर में कमलित सभी च्छात्रवत 12 और 10 सभी देवतुल्य आचारे आज इस शिविर का तीसरा दिन है कल पूरी तरकीब से प्री बोर्ट के पेपर को सॉल्व कराए गया उसके पश्चात आज से जो है क्रम कुछ इस प्रकार होगा किस तरीके से तैयारी करनी है किस तरीके की विवस्था रखनी है किस तरीके से हमें माक्स का डिविजन करना है और किस तरीके से हमें अपनी को कॉंटिन्यू रखना है पैतालिस दिन कुद्धगाटन सत्र में भी मैंने बोला था कि यह पैतालिस दिन हमारे लिए मेहनत परिश्रम और लगन के हूँ पीपर सॉल कराने के प्रश्चाथ आज से जो क्रम होगा वह यह देखा जाएगा कि जो पास नंबर के प्रश्च्ण है जो तीन नंबर के प्रश्च्ण है जो दो नंबर के प्रश्च्ण है और जो एक नंबर के प्रश्च्ण है उसका डिवीजन जरूर टीचर्स अपने में करा दें किस किस चैप्टर से पास नंबर नोंबर के ने वर के होगे लिए यह आपको पहले चसनेंबर के प्रश्प लॉकंस करना है क्योंकि भूर कि संख्या कितनी होगी तरहःती नों ठीके लाओ तो उसके क्या होगा कि आपको ये शुरुवात के दो तीन निनों के अंदर लग करके आपको पूरी तरकीब से आपके ये 10 नंबर 15 नंबर तैयार हो जाएगे क्योंकि अभी हमारे पास सुरुलाती दौर है हमें बढ़े अंकों चर्ला एक ठैयार करेंगे और سाथ में उसमें क्या होगा जब हम प्रेक क्लास में रहेंगे घर पे जो या हॉस्टल मेरा करके जो हम स्टडी करेंगे तो पूर तरकीब से उसको देखेंगे कि उसमें एक-एक नंबर के भी प्रश्ण को समायजित करेंगे एक-एक नंबर के प्रश्ण आपको ट्राइमेक्स पर पहुचाएंगे आपको 98, 99, 100 पर पहुचाएंगे की सक्की रखते हैं एक-एक नंबर के प्रश्ण तो हमें इस दौरान शुरुवाति दौर में पांच नंबर के प्रश्ण और एक नंबर के प्रश्ण पर फोकस करना है क्योंकि एक नंबर का प्रश्ण नं-C-R-T में कहीं से भी उठाया जाता है वा समझेंगे और साथ में यह भी ध्यान रहे कि हमें जो पांच नंबर के प्रश्ण है वो किन-किन चैप्टर से है आचारे लोग देखता कि है उन्हें पता है कि इस चैप्टर से यह पांच नंबर के प्रश्ण उठेंगे वो जो 12, 14, 15 कोस्टन बताए उनको तैयार करना उनको लिख करके देखना और आचारे उसे करेक्शन कराना कि हमें कितना एप्रोप्रियेट हमें लिखना है हर अंक के आधहार पर जो वर्ड्स है वो तैय है एक नंबर का सवाल है तो एक शब्द में ही पूरा होना है है दो नंबर का है तो उसको एक जिल्ट में तो करना के तक चंह के साथ तो कई प्रस्ट के किस किस चैप रहेंगे कितने अंक के है और कहा कहां से हमें तैयार करना है ऐसे प्रश्टों की श्रिंकला जो है चाहे गरित के आचार जी और चाहे विड्यान के ओं, चाहे वो कीओ अंग्रेजी के हो वह अपने देश देंगे और बड़ी कक्छाओं में बाइयों के होंगे जा फिर आपके एकाउंट के होंगे या क्यों होंगे वह हर तरीके से तैयारी कराएंगे मेरी बास समझना धैर से कि पाश नंबर का और एक नंबर का आपका तैयार होता चला गया तो आपका क्या होगा कॉंफिडेंस लेवल अप रहेगा फिर उसके बाए आज से ठीक दस दिन बाद जो होगा ती नंबर और दो नंबर के प्रश्ट पर हम लोग फोकस करेंगे और उसको तयार करवाएंगे यह ध्यान रहे इसमान बना रहे हैं विसे इस बाद हर दिन अपने लक्ष की को याद कर है कि हम नाय्टि का हमने लक्ष का रखा है 95 का रखा है 92 का रखा है 85 का रखा है 88 का रखा है और साक बने अपने माता पिता के फेस को भी बुर्जुर्गों के फेस को भी याद करेंगे कि किस संकल्प के साथ किस दिण इच्छा सक्ति के साथ उन्होंने इस गुर्कुल में इस इस विद्याले में आपको विंटर कैंप के लिए भेजा है और उनको मनंचिंदन करते हुए अपने लक्ष को ध्यान में रहना है और आनंद के साथ रहना है खुब अच्छी से प्रिपेर कीजिए और आगे बढ़े एक तो बात यह होगी पाश नंबर का प्रस्टे जब आचारगी लोग बता देंगे आप करेंगे आप डॉम में बैट करके हॉस्टल में बैट कर एक दूसरे से भी आप प्रॉस छूट गया तो उसको क्या होगा आपको कुना क्या वह बता देगा आप कर दिशन होगा एक नंबर के सवाल है एक दूसरे से खुब पूछते रहें क्या होगा दिमाग पर धीरे दीरे चड़ जाएगा क्योंकि आपके संख्या दस से लेकर के पंद्रफ तक है तीनियर क्लासे में भी और टेंथ में भी यह बात यहां रखना है कि हमें तैयारी किस दिमित करनी है कैसे कर दिए यह बात कोई भी बच्चा जो चीज याद करेगा उसको लिख कर अवस्य देखेगा और लिखने के बाद आचारी ज अंसर हो रहा है कि नहीं यह चीज जरूर चक करवानी है आचारी से 45 इनके अंदर हाव टू राइट कैसे हम अपने लेखन विदी के द्वारा पर प्रभाव डाल सकते हैं वहां पर सकल ना होगी सुरत होगी ना के वाल आपका राइटिंग स्किल देख करके एक्जामनर जो कैसे हमको लिखना है कैसे हमें क्या है हर प्रश्ण का उटर सही तरीके से देना है कहां अंडरलाइन करना कहां सैंटिस्ट को हाइलाइट करना कहां इयर को हाइलाइट करना इन बातों का जब ध्यान रखेंगे तब जाकर के बाद जो है वो बनेगी और हम सक्सेश्फुल हो तो मैं इसलिए कहा हूं सुर्वाति दौर से ही ले करके चलना है अंकों का खेल हम पाच वे पास नंबर के प्रस्तित तयार करें एक नंबर के तयार करें फिर उसके वाद संद्ट तमंबर के और दौन करेंगए और जो खिली ने पूरा क्या मंगवा लिया है जो भी आपको नूर्ट मिले प्री बोर्ड के पेपर्स मिले, मॉडल पेपर मिले, कॉस्चन पेपर मिले, वो सब उस फोल्डर में जाने चाहिए और फोल्डर को ले करके प्रेप में बैठेंगे तो आपकी तैयारी और इची होगी, एक बात और ध्यान रखेंगे, अब्जेक्टिव टाइप कॉस्चन को सॉल्ड करने के लिए, NCRT के जो बॉक्स के अंदर समरी जो है, यह जरूर पढ़कर के रखेंगे, मैक्सिमम जो है, अब्जेक्टिव टाइप कॉस्चन, उसी बॉक्स के अंदर और समरी के अंदर से बनते हैं, यह हर बच्चे को, हर विशे के लिए सोचना है, कि हमें अप लिए 45 दिन के इस विंटर कैंप में आचारियों के द्वारा पूर मार्शन दे करके हम लोगों ने पेपर का भी निर्माड किया हुआ, दो दो तिन तिन पेपर है, वो भी सॉल्व कराएंगे, जब ऐसी तयारी होगी, तो अभी जैसे क्या होगा, पाश नंबर की तयारी ज तो है आपका 10 देज वाद लिया जाएगा, जो उमेशाचा जी से योजना बनी है, कि वो जो है पूरा टेस्ट पेपर जो है, दस दिन के बाद आपका ले करके, आपकी फाइलिंग, आपके फोल्डर में लग जाएगा, कि आप कितना प्रिपेर कर रहे हैं, आपको लेखन आई की नहीं, आपको अब्जेक्टिव का एंसर देने आया की नहीं आया, आपने जो मर्टिपल चॉस्टेन है, उसको आप सेलेक्ट कर पा रहे हैं की नहीं कर पा रहे हैं, इन बातों का विसेज ध्यान रखना है, तो हम आज वंदना सत्र में ज्यादा समय न लेते हुए, केवल इतना कहेंगे कि अपनी 45 दिन के लिए कमर कस लीजिए, दिर संकल्प लीजिए, माता पिता के सपनों को साकार कीजिए, माता जी के फेस को देखिए, पिता जी के फेस को देखिए कि किस तरीके से उन्होंने भेजा है, और हमें कितना अच्छा लक्ष की जो है में हो अपना फूर्ण अपने प्रखियों किसी दिस्ट्रेक्शन की और नहीं जाना है वह क्या कर रहा है अ्पणने से स्क्राइब हो पटिंग हम अश्जी हें कि χा में अपने आप में में हो क्या हम बदल रहे हैं हर दिझ हमको अपने आपको evaluate करना कि आज हम कहा है कल कहा है परसों कहा है हमारे में हो रहे कि नहीं जो सवाल हमें आप नहीं आता था वो हमें आचार जी ने बता दिया यह बात ध्यान रखेंगे इस समय वस्ट हाफ चल रहा है गणित के बूर्धन जितने टीचर है हमारे विकास जी है जनारदन ज करेंगे और कहीं कोई दिक्कत है तो आप सीधे डारेक्ट मेरे से भी मिल सकते हैं मैं भी आपको क्या है देख सकता हूं पढ़ा सकता हूं तो कुल मिला करके अपनी तयारी को डे बाई डे हर दिन हमें पता रहे ऐसा मैं अभी विश्जी से वताऊंगा कितने अंकों का किस विश्जय में तयारी हुआ किस तरीके से हमने अपने क्लास को प्रेप को लेकर समय जित करके हम इतने नंबर तक पहुच गया यह चीज दिहान अपनी चाहिए तो सभी देवतुल्य अचारे उसे निवेदन कि अपने बच्चों को पांच नंबर और एक नंबर की और फोकस करेंगे कि हमारी प्रोग्रेस कहां पर है और हमें और क्या करना है और किस तरीके से अप्रेणा लेगी है और किस तरीके से हमें मेहनत करनी है जिससे हमारा 11 दिन से जो है आगे का क्रम 20 दिन के लिए प्यारम हो बहुत-बहुत धन्यवाद बहुत-बहुत शुब कामना है ख तो कामना है